शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें झाल ओपसाँ कीजिए ऑिए के लिए सब्सक्राइब है जगू है जगू है जगू क्या भाई पता नहीं क्या बात है क्या छोट करने आया है एक बार बलाने सो सुनाई नहीं देता है क्या सबी नहीं Uh mi correre मैं समझ में आया तुझे या मजन को समझ क रखた था मज़्या करना ही सब बता बाहर से बाहर आने के बाद थोड़ा ओवर हो गया था शिव ने मुझे बोला लॉंग ड्राइब पर जाएंगे मैंने गाड़ी को बगाया आधे रास्ते में जाते ही एक जगा पर स्टॉप किया हमने वहां रुपकर फिर से ड्रिंक्स लिए और फिर एक्सिएंट हो क्या चलो ठीक है बाई इन लोगों का नाटक को जादा ही चल रहा है नजर रखनी पड़ेंगी अज़ा आप मुझे कहां लेकर जा रहे हैं हाई गड़ गर्ल मैं जैसे बोलूँगा वैसे सुनो तुम्हें जो चाहिए वो दूँगा हाई जोचले राम अज़गा लोगा वीज़ा आदे हो लोगाज़ कि इस बड़ादे रहाँ जादे भादे भादे कि अज़ा हो और गटे टो जा जादे देना मुझे कि आज़ा मुझे अज़ा ाटू टूश्टर झाल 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 आपने इन लोगों को क्यों मारा है यह लोग कुछ बुरे लोग है बेटा आपको समझ में नहीं आएगा चलो यह सब क्या मगज मारी है तो समझ में नहीं आता है क्या है मुझे भी देना एक सुटर यह डाल यह बच्चों को ठाके ले जाते हो कादागिरी करते हो सब को मारते हो आज बचाता तुम्हें अब करते हो फुरा नहीं करें बार बाए बाए चोड़े मेरे निगों कि आपको जग्व मेरे बेटे प्रें कहाँ चला गया तो है इस अध्यक्व का जला गया तो जग्व है प्रेटे कहां गया तुम्हा तो फुरीक सब्सक्राइब जागू कुछ ओना, जागू, जागू, नाओ कौन है यह, क्या ढून रही है, हे भगवान, जो मैं घर ढून रही हूँ, वो मुझे जल्दी मिले, आने तो देखते हैं, कौन है यह, यह तो मुझे ही देखता जा रहा है, हलो, हाँ, इधर आओ, हाँ, क्या ढून रही हो तुम, टुलेट बोड है क्या, यही देख रही थी, तुम्हें देखके तो ऐसा लग रहा है, जैसे तुम चोरी करने के लिए कोई घर ढून रही है, अब यहाँ से, राइट जाओ, लेफ्ट जाओ, उधर है क्या सर, हाँ, रियल स्टेट ऑफिस है वहाँ, अंदाजा लगाने सच्छा है कि तुम जाके उन से पूछो, ठीक है, ठीक है सर, नॉंसेंस, नॉंसेंस, मैंने अड्रेस पूछा, यह नहीं पूछा कि घर खाली है, बिना देमाग की बात कर स्टूपिड, वापस बुलाएगा तो टेंशन मिलीगी, इससे पहले कि सक लेती हूं, शीबू, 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 प्लीज भाबी, भाई आने तक मुझे सोने दोना, यह शीबू, तुम्हारे भाईया को आई हुए आल्रेडी पांस मिनिट हो गए है, अब तक शीबू, शीबू, नाच्ता तो करके जाओ तुम, जब भाज आएंगे तो मुझे फोन करके बता देना, मैं आ जाओंगा, कितने प्यारे हैं दुनों भाई, ब्रेकफास्ट करने के लिए भी टाइम नहीं है, ऐसे कौन से काम पे जा रहा है, अरे, कलेक्शन के लिए जा र अब इसका काम शुरू किया है, उसने, फाल तुम्हें सब के साथ मार्पीट करने वाला, अब फाइनस का धंदा करेगा तो गया काम से, अरे, बिना बाद वो किसी को क्यों मारेगा बला, जानती हो ना, वो तुम्हारी वज़े से ही विगड़ा है, हाँ, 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 अब बाद शुट करके मैंने ही तो बड़ा किया है, जाए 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 रेडियो जाए जब देखो तब उसे बुरा भला कहते है, भाई इसी को देदो, पकलो इसे, जब भाई इसी को देदो, अरे, बोला ना लो इसे, दीजिए भाई, तुम्हें जिम्हेदार हो उसके, हा तुम्हारा कैसा, उस दिनोगा टाइम दो भाई, मैं लाके देता हूना, और किते दिन चीहीं तुम्हें, भाई मेरे बात तो सुनो, पैसा अभी तरखो, मैं लाके अभी, अभी का मतलब अभी, फाइनस लेके पैसे वापस नहीं करेगा, तो मारेंगे रही तो और क्या करे दोबारा तुझे पैसे देंगे क्या, तुम जाओ भी, मैं देखता हूं क्या करना है, जाने के लिए मत भूली, सर, जब तक पैसा नहीं दोगे, तब तक मैंने जाओंगो, सर, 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 मुझे बाटा लेंगे, सर, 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 लोग भगवान को मंदिर में देखते हैं फोटो में देखते हैं लेकिन मैं पुलिस इस्टोशन में देख रहा हूं सर ठीक जाओ तुम्हारे भाई के भरों से यह सब कर रहा हूं चल अब उन्हें ही बताता हूं चल यहां से पहले बार निकल अरे शिवा अगर इन लोगों से ऐसी दपता रहेगा न तो जल्दी ओफिस की क्लोजिंग सरेमनी हो जाएगी इतना बड़ा मैटर नहीं है तो क्या तुम्हारे साथ हूं और हमेशा साथ रहूंगा तुम्हारे साथ रहूंगा तो गड़बड हो सकती है उनका कहना है कि उन्ह जा यहां से जी भाई आज बहुत गुस्से में नजर आ रहे हैं अब क्या करूं फाइनस दे के सबको मारता रहेगा तो लोग अगर उसका पैसा दे देंगे तो क्यों मारेगा उने भला उसके लिए मार्पिट करेगा क्या मुझे तो उसे भाई बोलने में शर्माती है जब सामने आके रोते रहते हैं आपको उन्हें दो थपड़ लगा के भेज देना चाहिए मैंने भेजा वह भी पैसे देखे उसके लिए कुछ भी कर सकते हो लेकिन उसे प्यार जताना तुम बिल्कुल भी नहीं जानते क्या वह मैं अच्छी तरह से जानता हूं तुम जाओ यह जगह देखते देखते पास साल हो गए विल्डिंग बानते हुए चार साल हो गए पांच इंजिनियर आये और 20 जन मिस्त्री यहां रखे गए लेकिन अभी तक कुछ भी काम नहीं हुआ ए उसको नीचे रखो इधर क्यों रखा हैं ए सुन बे जल्दी करो कौन है यह रोज यहां आके कुछ ना कुछ करता रहता है चलो यहां कब यह फोटो ले लेता हूं ओ भाई साब कुछ अकल है आपको मैं इतनी देर से देख रहा हूं आपको हर जगा जाजा के फोटो ले हो चक कर आके गिर गए तो किसकी जिम्मेदारी होगी इधर उधर दोड़ने के लिए तुम्हारे बाप का घर है क्या है यह मेरे बाप का घर है तेरे को क्या लेने दा रहा है चल निकलने यहां से अरे पहले आप यहां से चले जाएए जादा मत बोलिए किसको बोल रहा यह जमीन का मालिक है जोइंट विंचर में जंगा लिया इसने डेली आके हम लोगों को टॉर्चर करता है ऐसा क्या नेक्स टाइम जब आएगा ना फोड लेने करेक्ट टाइम देखके नीचे डालता हूं से अरे ऐसा कुछ मत करना चलो चलते हैं काम देखते हैं चलो सेनिटरी वाटर सप्लाइ एंड के बी आप जब भी फ्री होंगे तो हमारी साइट वीजिट कीजिए सर तो फिर हम डिटेल में बात करेंगे थैंक्यू सर एवन आइस दे थैंक्यू अरे भाई थोड़ा एडवांस चाहिए मुझे सेउ को पैसे देने हाई क्या है यह तुम हमेशा किसे ना किसी के नाम पर मुझसे अडवांस लेते रहते हो अल्रेड़ी अडवांस के नाम पर तुम 50,000 रुपे ले चुके हो मुझसे वो तुम कब चुकाओगे यह बताओ और बहाने नहीं चलेंगे शिवा को मैं बोल दूगा तुम जाओ यहां स कारी से आएंगे नहीं अए बगर रहेंगे नहीं मेरे साथ आते नहीं अकेले आकर कैसे काम करेंगे बताइए जरा काम करने वाला कुछ भी काम करेंगा ऐसी घावत है अगर ऐसा है तो आप भी सारा काल कर लिए खीजिए मेरे बाप के जैसी और बता लेबर प्रैंणिंग का हो गया सब हो गया लैंड डेवलोप होने वास कितना अच्छा लग रहा है ना वो सब रहने दे बाई प्रोग्राम कंफरम है ना अरे 100% कंफरम है यार जाने के बाद कै खेट हो रहे ठीगे जाओ कि अब क्या रहे किस किस को कितना देना है। बुक में लिखके रखाए बराबर चेक करके बेजो और जैसे तुम से पहले वाले आदमी ने किया था वैसा कुछ में उल् darf मैंने कभी बी ऐसा किया ठीक BEN करता हूं क्योड दिल में लोड़ोट darker VOICE बालू हम लोगों के घर में भाड़े से रहने के लिए एक लड़की आई है ठीक है मा आप समझ लीजिए और पूछताच कर लीजिए सब पूछताच कर लिए विचारी के माबाप नहीं है और एक भाई है बोल रही थी वो भी मुंबई में ही रहता है यह गनगना लेकर आया ह तो अच्छी है होगी मा उससी किराया अदवांस में ले लेना और रूम दे देना ठीक है मा फूछत यह गनगन न आया तो घर देही देतं घर कनफर्म हो गया ना मेरा कमिशन दे दीजिए ठीक कैमार कर यह खाना मत खाना घर पर ही खाना समझ गया लीजिए औक माँ बाई माँ दीदी आप वाला कमीशन मैंने मेरे बेटे को बोला है वो दे देगा ठीक ठीक ओके मैं चलता हूं हाई बाला जी हाई यार हाई दोस्तो अरे यार इतने जल्दी आ गए यार वो भैंस को ले जाने के लिए टाइम तो निकालना पड़ता है ना हाँ यार मिलकुल सही बोला है तो परवा नहीं हाती तो नहीं है ना कहां जा रहे हो कितने बज़े आओगे सारी डिटेल दो मुझे मेरी मा को बताना पड़ता है यार अगर उसे छोड़ा तो मेरे भाई को पक्का बोल के जाने वाला है भाईयो सुनो लड़की के साथ जाने वाला मैटर ना मा को बिलकुल नहीं बोल सकते आई बात समझ में आ हलो कितना भी बोलेंगे तो बरावर टाइम पर नहीं आएगा प्रोग्रेम में जाना है फिर भी रेडी नहीं हुआ अब अरे बाबा आ रहा हो दो मिनिट में तयार हो के अंदर से यार दो मिनिट नहीं चाहिए तो दो घंटा वेट करेंगे पर महरवानी करके रेडी हो के अरे तुम लोग चुचा बैटो यहां पर फॉरन पर्फियूम मारके अब ही आता हूं मैं अरे यार लाश पर डालने वाला पर्फियूम खुद पर डालोगे ना तो तुम भी मर जाओगे अरे तुम गधों को क्या मालम पर्फियूम की महक अरे गधों को ही नहीं भाई बाहर वेट कर रहे हैं मेरा यू कैरियो और इंज्वाइए ओके ओके हाय फ्रेंट्स जॉन को तयार होने में देरी होगी तुम लोग अंदर आके बैट जाओ आजाओ चलो यार अभी क्या करें इसके साथ हूं चीर्स अंगल बाप बेटा बोले तो आपके जैसे होने चाहि पॉइंट है मेरे भाई के बारे में अगर कुछ बूला ना तो जान से मार दूँगा बता रहा हूं क्या यार मेरे आने से पहले पार्टी शुरू कर दी चेर्स अंकल आप जॉन के साथ सिर्फ खाते पीते ही हो या फिर वह भी शेयर करते हो साथ में आप सही में लाइफ कर रहे हैं चलो यार चल्दी लेट हो रहे हैं बाइड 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 एक मिनट बेटी आप पहली बार आ रही हो यह टाइम में पहले बाहर से परिकर्मा करके फिर अंदर जाते हैं ठीक है ठीक है बेटी जाओ भगवान मेरी सोची हुई सब इच्छा पूरी कीजिए कौन है यह लड़की फॉरेंड में एजुकेशन खत्म करके शायद आई है हमारे गाओं की लड़की भी नहीं है बरतन घिस घिस के परंपना निवाने वाली हमारी बहु भी नहीं है दिखने में तो तेवदाज जैसा है बाजू में कुता भी नहीं है हाथ में बॉटल भी दिखने में स्मार्ट है ओके ट्राई करते हैं बालू हा मा बिटा मैं भी मंदिर जा रही हूं तुम्हारे लिए नाश्ता रेटी करके टेबिल पर रख दिया है खा लेना क्या रखा है मा बहुत थोड़ा सा आदा दरजन चिकन आदा दरजन अंडा हाफ लीटर दून बस य इसके लिए इतना सब कुछ खा लो कुछ नहीं होगा मैं मंदिर होकर आती हूं बाइ माम आंटी है आंटी हजार बाद ट्राए करोगे तो भी आरवता के दर्शन नहीं होंगे अरे अरे बाहर आये मैं कुछ नहीं करूंगी आप कौन है और मेरे घर पर क्यों आई है मैं तुम्हारे भाड़े की घर के लिए नहीं आई हूं मुझे आंटी जी से कुछ बात करनी है मम्मी घर पर नहीं है मंदिर गई है ठीक है ठीक है आप अपना पोस्स कांटिन्यू कर वैसे ना आप भी ठीक ठाक ही दिखते हैं हेलो कोई घर पर है क्या अरे तुम्हारी आखों के सामने दिखाई नहीं दी आप ऐसे क्यों बात कर रही है मैं इस घर का उनर हूं आप इस घर के उनर है सोरी सोरी मैं तब आपके घर आई थी आपने अपना चेहरा ही नहीं दिखाया मुझे कैसे पता चलेगा खेर छोड़ो कोई बात नहीं घर पसंद आया गया घर पसंद नहीं आएगा तो एडवांस दूंगी क्या ऐसा नहीं है फॉर मैलेडी इस के लिए बोला ऐसा क्या ठीक ह अब कानाम क्या है बताया नहीं मेरानाम nos एक किदे बच्चेश मैं चार इसे प्यार करते और भी सुन अबहु आप बहुत स्मार्ट हो आई-्लोग Toda यह लोग कहां से टपक पुड़े इस एरिया में रास्ते की कुट्टे जादा है लगता है दर्वाजा खोलते ही सब के सब अंदर चले आते हैं इन से मिलो सिर्दू लेंड डेवलोपर है नमस्ति यह है जॉन जॉएंट वेंचर में अपार्टमिन बना रहा है है मैं हूँ जॉन नाम तो सुनागी होगा और यह है अपना शिवू फाइनेंसर इसका बाई इंस्पेक्टर है इसी एलाकर में ओ बाई दिवेए वाट्यो ने अब ब्रादर कुछ बहुत अच्छा है अभी घर पर है आपको बाद में कॉल करूं क्या ओके फाइन आरियू कमिंग तोड़े में आती हूं तो के देंट ठेक एए ओके ब्रादर रहे नहीं भड़े का है तो फिर यह कॉन है मजाग बंद करो ओन ब्रादर से भी उपर है वो अभी अपना हॉस्पिटल चला रहे है मैं भी वहीं पर काम करती हूं वो तो मुझे पर मालूम है तुम्हे कैसे मालूम है वो मैडम चैसे तो आपने के सामने रखी है वो आप हमारे सामने रख दीजै क्या पता कुंडली हमसे मिल जाय है प्यार-प्यार प्यार की बात मुझे बोली अफसारे गाव को बता रहा एं आप क्यों चुप है जबान नहीं है कुछ बोलिये न यहाँ जैसे तो आपने बोलने की इजाज़ा दे दी तब से तब भी बढ़ कर रहे थे सॉरी सॉरी इसो की आपने प्रवलम् स्माल प्लीज फिर्स्स ताइम फोटो ले रहे हैं मेरा सिंगल फोटो क्यों सब लोग साथ में सेल्फी ले थे हाँ यहाँ नाइडिया इस एडिया इसाथ दो प्लीज तो और धिल्या खिए है ले देखिए यहाँ यहाँ एशुक्ण आपके यहाँ नूमबर यहाँ जो इसमे देद्या यहाँ लिख लिखे यहाँ 702-2-2-2-2-6-2-1-6-2-1 889 फिर्टा नाइस्जू और एक मुझे अपटी तेका जड़ंगों इंग ड्रॉप कर देता है एंग रधर भी उसले कई मुझे अप में से कोई भी ड्रॉप कर सकता है निकला अलो जैए नमस्कार स्वाव ये फीलिंग नाओ लेडी रहो लेडी रहो सर घबरानी कोई बात नहीं है ना या शी इस वेरी फाइन दो दिन में इसको डिस्चार्ज करके ले जा सकते हो खतां बूख और भुझे में तूफोर कईसी आपीजात्य ना प्रॉर, के लिए धुल के लिए जाना जोर्दन नहीं टाइम से खाना थाइम से इस मैं तुम लग से पार कर मोस आई हो फॉर किके लिए बत यह देख को देख आए और बहुत आरजनेंट है सर प्लीज देखिए ना सर आएगा तो वेरिफिकिशन के लिए हम ही आएंगे अभी तुम जाओ तुम्हारा नाम क्या है राजा सर देखने में तो कबाड़ी लगता है और घरवालों नाम राजा रखा है ठीक है पासपोर्ट काखिल करेगा क्या दूबई में जाके उंड चल सर मेरे जग्गू को किसने मारा कुछ पता चला देखिए आप लोग यहां रोज रोज पुलिस स्टेशन में आके परिशान मत होईए आपका बेटा मेरे भाई जैसा है आप परिशान मत होईए मैं देखता हूँ जीज यार आईशो सुबा जब घर में आई ना तब ऐसा लगा जैसे देवी आ गई हो अगर ऐसा है तो उसकी फोटो सामने रख के पूजा किया करो पुन्या मिलेगा शेल्फी लेते वक्ती सोच लिया था कि उसी से शादी करूंगा मैं डिसाइड करता हूँ तो चीजे करके ही रहता हूँ उसके साथ रहते हुए मुझे स्वर्ग जैसा फीग होता है उसकी आँके काम हो जैसी उसका बदन सौंदरे जैसा उसकी बातें बासुवे के जैसे उसके आगे जुगना ही चाहिए लेकिन एक बात करेक्ट है यार भाई बोलके ड्रॉप करो मजाग कर रही थी मैं तब ही समझ गया था वो प्यार करेगी ऐसा बोल रहा है तू मैं अल्रेडी उससे प्यार करता हूँ यार प्लीज तुम अपना ख्याल ना बदल डालो सॉरी गाइस तुम सब लोग बहुत पीछे हो मेरी मा मेरी शादी के लिए एक बहुत अच्छी लड़की ढूंड रही है सॉरी गाइस तुम सब लोगों के लिए बैड न्यूस है हम दोनों का अल्रेडी फर्स नाइट हो चुका है कमिंग संडे चर्च में शादी हम लोग की बस बस बहुत हो गया मुबंद करूँ हाँ मैं उससे प्यार करने लगा हूँ उसी के साथ शादी के सपने देखने लगा हूँ होने वाले बच्चों के नाम भी सोच लिए हैं मतलब हम सब लोग उससे प्यार करने लगें येस हम मेंसे किसी भी एक से वो प्यार करेगी तब तक हम अपने प्यार का इजार उससे नहीं करेंगे करेक्ट यार हम मेंसे किसी एक को उसे ही सिलेक्ट करने दो ओके यार, जब वो हम लोगों मेंसे किसी एक को सिलेक्ट करेगी, बाकी के लोग भाई बनके अपना फर्ज अदा करेंगे, उसकी शादी करेंगे, ओके ना, ओके, ओके, वो लड़की गाउं में जब से आई है, तब से तुम लोगों के बरताओं में परिवर्तन देख रहा फिर भी ये सब गलत हो रहा है, तुम लोग प्यार में हार गये, मैं ये नहीं बोल रहा हूं, बलकि जो सीखा वो बोला ए, तुम लोग का हो गया क्या, तुम सब लोगों को एडवाइस देने का योग मुझे है की नहीं, पता नहीं, लेकिन ऐसे प्यार मत करो, बोलने का योग है मुझे, ए, सुनो, वो मैं बोलना चाहिए, प्लीज प्यार के चकर में अपनी लाइब खराप मत करो, निकल जा, वरना पिठेगा, अरे, मैं तो तुम लोगों को समझाने आया था, अरे मैं अपने ही सर पे खुद क्यों नहीं मार लेता, अब वो भगवान ही तुम लोगों को समालेगा, यार, ये भी न गधा है, राइट, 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 परे, मेरे सपनों की तु है परी, दिल कहे, तेरा बिन्ना जीना हमको कभी, और तु दे, प्यार तु ने, दिल कहे, पास रहे, तेरे वपाओं में दोबार हूँ मुझ को अपना सबसे जुदारे, तेरे विन्ना मुझ को जीनारे, कहे सुनो ना सबने बुन्लो ना एक दूजे संग रहेंगे रूबरू हम दोनो मिलके हम करेंगे धामा, एक दूजे के बातों का रखेंगे खाया हम दोनो मिलके हम करेंगे धामा, एक दूजे के बातों का रखेंगे खाया तू परी मेरे समना की तू है परी जिन पर जीना ना करें तूने जो देखातो शरम आया दिल, तेरी बातों पे आया मेरा दिल तेरे संग मरा दिल पाये खुशिया, तेरा दिवाना हो रहा है दिल कहता दिल तु है तू रहते रूबरो, माड मेरा तुझको सनम पल पल जाये चो कहता दिल तू है तू रहते रूबरो, माड मेरा तुझको सनम पल पल जाये चो तू परी मेरे सपनों की तू है परी दिल कहे तेरा बिन्ना जीना हम को कभी आरत दे, आरत दे, दिल कहे पाढ़ रहे तुरे वह तो माड मेरा रहा हूँ मारू मत सर, मारू मत मैं वापस आकर दूस्ते पूछूँगा की सच्चा ही क्या है बोला नहीं तो ना जीने के लायक रहेगा ना देखने के समझा ले यार जल्दी ले यार चाई पिलाव यार क्या रहे अब उन्हें घर आने बूलिया तुम सब जब से लड़की मिली है अरे बताओ तो सही कौन है वो मिलाओ हमें भगाने के लिए वो गारी नहीं है शेयर करने के लिए वो खाना नहीं है कि वैशी वैशी लड़की नहीं है शी से फ्रेंड फ्रेंड मतलब हम भी जानते हैं कैसी वाली फ्रेंड देख बिटा चुप बैट परना अच्छा नहीं होगा अब उनको भी एक चांस दो बाड़े का घर है मेरा अब उनको भी मिला देना उससे बाड़े का घर तेरा रहेगा तो मेरी गल्फ्रेंड पर तू लाइन मारेगा क्या शाणा समझ रहे तू बेवकूफ हुम है चुपचाप खड़ा रहे लगता है सारे के सारे जान देने लगे उस पर तुम सब कभूत्रों को अच्छे से तैयार गया शोर्याने एक लड़की के लिए रोड़ पे मारा मारी कर रहे हैं ये लोग इन लोग को ऐसे छोड़ेंगे तो मेरी हालक खराब हो जाएगी पुलिस चौकी में फोन करता हूँ कि दिखाए दिए आपने पांगे जोड़ूंगा है कि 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 तुमारा टाइम बहुत अच्छा है इसलिए मेरे भाई के चंगुलें फसे हो मेरे हाद में फसता तो जगु के जैसे तुमें भी शिव के पास भेज देता इस शिव को शिव के पास भेजने वाला आस तक पैदा नहीं हुआ है समझे और होगा भी नहीं ये फिल्मी डालग मत मर भाई सीरियस हो के बात कर ब्लेड के बिना ब्लड आब अगेर मारने के लिए मुझे बहुत अच चलेगा सर एक मिनट क्या राजिश कैसे हो ठीक हूं सर पांच बजे नहाना छे बजे पूजा साथ बजे नाश्ता एक ही चेंज है कभी लवर को फॉलो करता था अब लव करने वालों को फॉलो करता हूं 99% लड़के लोग लव करते हैं लेकिन 1% का सक्सेस्फूल होता है इसलिए ऐसे लड़के लोग को उनके पेरेंट्स के सामने डाल देता हूं बस इतना ही काम है मेरा अच्छा काम कर रहे हो तुम आपका भाई शीव और उसके कुछ फ्रेंड्स एक लड़की के पीछे घूम रहे हैं सर सर में कितना भी बोल रहा हूं वो समझ नहीं रहे हैं आप थोड़ा समझाईए सर शीव और उसके कुछ फ्रेंड्स लोग गुंडा कुमार के साथ सड़क पर ही जगड़ा कर रहे थे के चलो ना कि तुम लोग बैटो में कॉफी लेकर आती हूं जब करने के लिए को मंत्रतों दे देना उसे करते हैं नमस्कार भाई यह तीनों क्या बात करेंगे भाई कौन से मूड में कुछ समझ में नहीं आ रहा है यार पता नहीं सुबा-सुबा क्यों बुला है भगवानी जाने क्या होगा रक्षा कॉफी ले क्या हो कॉफी पिला कर राज उगलवाएंगे लगता यह अगले हफते हम हमारे शिव के लिए लड़की देखने जा रहे हैं उससे पहले उसके मन में क्या है बस यही जानने के लिए मैंने तुम सब लोगों को यहां बुलाया है नहीं यहां बाई एक लड़की से प्यार करता है वो यह बात तो शिव से पूछ सकते थे ना वो बता देता इन्हें लीजिए ले लो ठीक है उस लड़की का एड्रस दो मैं जाके बात करता हूं पन्वेल की भाई वहां से अब तक सिगनल नहीं आया है सिगनल आया के नहीं मुझे नहीं बता एक महीने का टाइम देता हूं तब तक डिसाइड हो जाना चाहिए नहीं तो मेरी पसंद कीवे लड़की से चादी करनी पड़ेगी यार कॉफी ठंडी होगी है जंदी भी हो जाने ते शंदी मैं एड्जेस कर लूगा तुम लोग ये सब कैसे करोगे मुझे नहीं पता एक महीने में नहीं एक हफते में वो लड़की मेरे शिव से प्यार करनी ही चाहिए अगर मैं ही ट्राइग करूंगा तो हो सकता बात बन लाएंगे तो उसका रिजल्ट कुछ और ही होगा हाँ भावी हम लोग सब बोल रहे हैं ना ये उसको पसंद है ना क्या बताओ भावी ये तीनों भी उसको पसंद करते हैं ये क्या बोल रहे हो एक ही लड़की को सब लोग प्यार करते हो क्या इडियट हो क्या प्यार को खि दिखाई देता है ऐसा होता है प्यार भाशा नहीं रहेगी तो भी जानवर को समझ में आता है एक लड़की के जिंदगी में एंट्री होने के बाद बागी सारे दोस्त भाई छोटा भाई सब बेगाने हो जाते हैं अपने दोस्त के भाई को भाई बाप माँ बहन ऐसे भाई भाई होगी हां भाई आप सही बोल रही हो यह सब बाते उसे मालूम है क्या उसे नहीं मालूम भाई उसके पता होने से पहले तुम लोगों को निर्णे लेना होगा दिमाग बोल रहा है तुझे ना चाहूं दिल बोल रहा है तुझे चाहूं तुझे याद करता हूं तो तुझे आखों के सामने नजर आती है तुझे याद नहीं करता हूं तो भी मेरे साथ ही रहती है ये तुझे कैसे बता हूं झाल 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 क्या हो गया अभी तक इन लोगों ने एक मैसेज भी नहीं किया एक फोन भी नहीं किया मैं फोन करें तो रिसीव भी नहीं कर रहे हैं कहीं कुछ प्रॉब्लेम तो नहीं आऊ गई कौन है है आईशू आईशू का फोन है हाँ मा हाई आईशू गुड मॉनिंग क्या गुड मॉनिंग हाँ मैं कल राज से तुम सबको मेसेज कर रही हूं तुम मैंसे किसी ने भी रिप्लाइन नहीं किया नींग हराम हो गई हाईशू स्पीकर ओन करो हमें भी सुनना है अरे चुप क्यों हो सिंदा हो ना तुम क्यों आरे तुमने मेसेज का जवाब नी दिया तो मुझे लगा कि कहीं तुमारा अक्सिडेंट तो नहीं हो गया ऐसा कुछ भी नहीं है मैं बिल्कुल ठीक हूं थोड़ा सा बिसनिस का अच्छी परवरिश करने के लिए बोला था तुने ये परवरिश दिये सही है अच्छी बात कहीं तुमने क्योंकि आप मिलेटरी में थे ना अभी तो आप रिटायर होके आ गए है ना तुमने ही अपने बच्चों को खराब किया है बेटा बेटी बोलके लाड़ प्यार में बिगार दिया है उन्हें और अब मेरा सिर खा रहे हो वो बिल्कुल भी नहीं है वो अच्छा ही हमारे घर में तो कुछ अजीब ही है बीवी घर चलाएगी तो सब घरों में ऐसे ही होगा सब अजीब अजीब वो सब मुझे पता है बात मत करो चुप रहो लिए यार में विष्वनुत अरिद देश्वनुत अरिद देश्वनुत हाई हाई जॉन प्रसाद नहीं खिलाओगी क्या क्या रे जब तक मुझसे रिजल्ट नहीं मिलेगा तब तक तुम लोग मंदर नहीं आओगे क्या वाट अ प्यूरिफुल पिक्चर एक पत्ता उस पत्ते में प्रपोस करने वाली एक जोड़ी तुम्हारा प्रपोस करने का स्टाइल मुझे बहुत ही पसंद आया आया लव यू शिवू आय रियली लव यू आय लव यू तू आईश्यू वाव वाट अन ओसंद पिक्चर इतने सारे पेड़ पेड़ की बीच में तालाब तालाब की बीच में एक बोर उसमें मैं और तुम बहुत सारी बारिश थे एक चत्री हाव रोमांटिक आई लव दिस पिक मुझे इस जगा लेकर जाओ गे ना तुम आई लव यू सो मच सिद्धू यह कन्फ्यूस कर रही है इसा सब कुछ फिल कर रहे हो क्या यू नौटी बॉय आई लव यू जॉन यह एसे क्यों कर रही है इसका प्लान क्या है वन्यू हो। रही है depends रहे हैं भालाजी यू प्लाँ जा प्लाठार्श्या बिप्र रहे हैं और यह है और बालाची । ज भली बड़े थाrot लेकिन तुम सब लोग मेरे दिमाग को अच्छे लगे मेरे मन को नहीं इन फ्यूचर तुम में से कोई भी मुझे अच्छा लगाना तो मैं तुम लोगों को बताऊंगी जरूर वरना हम दोस्त बन कर रहेंगे तुम सभी लोगों को मेरी दोस्ती पसंद है तो continue रखो नहीं तो no need घर में रहती हो तो बहु से डर के काम करना पढ़ता है अरे यहां किससे डर के काम कर रही हो डिस्चार्ज होने के बाद घर में ही जाते है न लक्षमी लक्ष्मी तुम्हारे दो प्यारे से बच्चे हैं तुम बोलोगी तो कितनी भी तकलीफ हो भागे भागे आते हैं इससे बढ़ कर और क्या चाहिए ऐसे तो दोनों बच्चे मेरे लिए जगड़ा करते रहते हैं ठीके ठीके अब तुम एमोशनल मेथ हो जाओ नहीं होती लेकिन पंश चलाने के लिए बेटा तो चाहिए ना कितने दिन तक माबाप लड़का और लड़की देखते रहेंगे अरे लड़का और लड़की नहीं देखना चाहिए अच्छा मन होना चाहिए तुम बहुत प्यार करने वाला हर एक लड़का तुम्हारी तरह बात करता है लेकिन जाएगा कहां घूम फिर के यहीं आएगा मैं तेरा बाप हूँ बाप तेरे धक्का देने तक मैं वहां चुपचाप खड़ा रहूंगा मुझे भेड समझ रखा है क्या लव यू डैड अगर आप गुस्टा नहीं करेंगी तो एक बात पूछू क्या है पूछो नहीं आप डाटेंगे इसलिए मैं नहीं पुछता नहीं डाटूंगी बाबा आओ बोलो मेरी शादी के बारे में आपने क्या सोचा मा मैंने कुछ नहीं सोचा बिटा लड़की बहुत अच्छी है और वो आपको भी बहुत पसंद करती है मा उसको पसंद है क्या मुझे भी पसंद होना चाहिए ना जानती हूं वो कौन है हमारे घर में बढ़ उत्री है बहुत अच्छी है मन भी उसका बहुत साफ है विचारी के माबाप नहीं है दिल से वो मुझे अपनी मा समझती है देखो बालू तुम नहीं भी बोलोगे ना तो भी वो हमारे घर में बहु बन कराती हूं मैं देखो तुम्हारे होने वाले बच्चे के लिए मैं अपने हातों से स्वेटर बुन रही हूं बेटा मा यह सब बातें बना के आप मेरे साथ ड्रामा कर रही है क्या तुम ड्रामा कर सकते हो मैं नहीं कर सकती हूं क्या अभी तक तुम्हारा खेल था इसके बा इसका मतलब बहने घर पे होंगी तो प्यार नहीं करना चाहिए प्यार करो मैंने उसके लिए नहीं रोका हमें सूट नहीं करता हम जैसे लोग जाती, खाननान, रिश्टेदार ये सब चीजें जरूर देखते हैं ये सब तुम्हारे बच्चों की समय में बदल जाएगा पर अभी ये सब सोचना पड़ता है ठीक है पापा, मैं सोचता हूँ अगर तुम प्यार को कंटीनियू करोगे तो ये जो काम बन रहा है, वो भी बिगड़ जाएगा तेरे पास ज्यादा दिमाग है तुझे और क्या समझाओं मैं सोच समझके डिसीजन ले लेना ठीक है मैं चलता हूँ तुझ सही डिसीजन लेगा मुझे पूरा भरोसा है तुम ये सब जो कर रहे हो मुझे बिलकुल ठीक नहीं लग रहा बाबी, सही है या गलत मुझे समझ में नहीं आ रहा लेकिन एक महीना मैं ट्राई करता हूँ हुआ तो ठीक है, नहीं हुआ तो ओके यू अलवेस तिंग पॉजिटिव मैन क्यों नहीं होगा, मैं जैसा बोलूंगी वैसा करो, वर्काउट होगा ही होगा भाबी, आप इतनी कॉंफिडेंस से कैसे कह सकती हो एनिहाओ, आल दे बेस्ट थैंक यू नमस्कर सर आप लोग, आप लोग बार बार आके परेशान नहों ऐसा बोला था न मेरे पास कोई खबर होगी तो मैं फोन करके बता दूँग आपको हॉस्पिटल से फोन आया था रिपोर्ट के लिए जग्गू की बोला अगर हॉस्पिटल आए तो रिपोर्ट लेकर जाईएगा यही बात हम आपको बताने चले आया कौन सा हॉस्पिटल है हलो डॉक्टर प्लीज कम इन, ठीक यह सीट सा थैंक यू यह क्यों इधर आये हैं भाई के साथ इन्हें क्या काम है आशू, हाँ लास्ट टू अंडर लीवर रिपोर्ट में जग्मून की फाइल है जाओ से लेकर आओ, ज़रा जल्दी लेकर आओ हाँ, ठीक है आशू, लक्ष्मी मेडम को फिजियो टेरवी कर वे लेगा है हाँ, ठीक है यह पेशन्ट जेनरल टेस्ट के लिए आया था रिपोर्ट नॉर्मल है लेकिन वो रिपोर्ट लेने के लिए आया ही नहीं जैसे सबको इनफर्म करते हैं, उसको भी इनफर्म किया मेरी शिव के बारे में कुछ बात करने आया है क्या कुछ पता ही नहीं चल रहा है सेसी टीवी फुटेज देखे है ना, कोई क्लू मिला नो डॉक्टर हॉस्पिटल के अंदर जो कुछ भी हुआ या बाहर जो कुछ भी हुआ, उसने कुछ फॉलो नहीं किया आए मिन कैमरा फुटेज में कुछ भी रिकॉइड नहीं हुआ थैंक गॉड, मेरे बारे में बात करने के लिए नहीं आया है इसलिए दॉक्टर, सीची टीवी फुटेज की एक कॉपी मुझे दीजे यह यहां काम करती है क्या सर, एक कंप्लेंट करना है कंप्लेंट देनी है, उदर जाइए ठीक है सर सर, एक कंप्लेंट लिखवानी है क्या है मेडम, क्या प्रब्लम है सर, इसके ओपर कंप्लेंट लिखवानी है यह क्या सब कुछ करके अब मेरी कंप्लेंट लिखिए सर पहले मेरी कंप्लेंट लिखिए यह मेरी सौतन है मेरे पती को रखके कुट्टे को जैसा मारते हैं वैसा मेरे पती को मार रही है सर पहले मेरा कंप्लेंट लेकिन निकम्मे के जैसा खापी के यहां वहां रातीन भटकने लगा कर देखा सर इसको तुम्हारा ऐसे ना यहां मैंटम यह पुलीक टेशन है कोई सिटी मार्किट नहीं है तुम लोग ऐसी लड़ती रोगी, तो तुम दोनों को अंदर डालना पड़ेगा, जाओ यहां से, कहा है लेडी पुलिस, सर अंदर ही थे, मैं फूल गया, सतीश, यह पुलिस स्टेशन है, यहां बैटके मज़े कर रहे हो तुम, बोलो, उन दोनों को पुलिस स्टेशन में ज सबके मामले में करेक्ट है, मेरे मामले में क्यों नहीं, कौन है, हाँ, आई, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, सौरी सर, अंदर आए, बैठिये सर, वो मेरा फैमिली फोटो है, उसे देखती हूँ, तो मुझे ऐसा लगता है, मेरे माबाप मेरे साथ ही रहते हैं, इसलिए फोटो पर हार नहीं डाला, आई तेंग, यू और वेरी इमोशनल, क्ली, वाट वुड़ यू लाइक तो हाव, कॉफी, नो थैंक्स, आपको मेरे भाई के बारे में क्या लगता है, आप क्या बोलना चाहते हैं, मैं जानती हूँ, मैं वैसा ही बोलूँगी, और ये हिट यू बोलके, या तो उसे समझा दो, वरना ये एरिया खाली करने के तयारी कर लो, क्या सर, दरा रहे हैं क्या, इन फाक्ट, मैं आपके भाई के पीछे नहीं पड़ी हूँ, वो मुझसे प्यार करता है और खुद मेरे पीछे पड़ा है, आपको जो कुछ भी बोलना है, अपने भाई को जाके बोलिए, शिव के भाई हैं, इसलिए आपको अंदर आने दिया अगर सिर्फ पुलिस ओफिसर होते न, तो बाहर ही खड़ा करके तुमसे बात करती और वहीं से वापस भेज देती लड़की हो तो ऐसी होने चाहिए, काउँ छोड़के, शहर आके, शहर के लड़कों वो फसाके, उन्हें अपने प्यार के जूटे चकर में डालके, धंदा करती है, और नाम के लिए नर्स की नौकरी करती है, चल मेरे साथ कहां? पोलिस स्टेशन, तुम अपने अपाऊगी तो जीप में लेके जाऊंगा, वरना गसी टे हुए लेके जाऊंगा, हाँ हाँ अरे चोड़िये, चोड़िये साल, अरे मेरा हाथ चोड़िये, चल, चल मेर साथ, चोड़ो चोड़ो पकड़ो आओ पकड़ो लाइफ मैंने आज तक जो भी किया वह करके कभी खुश नहीं रहा लेकिन तुम्हें पाने के बाद मैं समझ यहाँ प्यार क्या होता है लेकिन अश्वर्या भाईया ने जो आज बताया क्या वो सच है तो फिर तुम्हें अगर सच में मुझसे प्यार है और अगर तुमने मेर इज़द करी है तो वादा करो तुम इस बारे में कभी बात नहीं करोगे अब कि हम दोनों की शादी भी हुई तो भी नहीं मेरी कसम है तुम्हें मैंने तो तुमसे प्यार नहीं किया पर तुम मुझसे प्यार करते हो और तुमारे भाई को ये पसंद नहीं आज सुबह ये सब उसी का रियाक्शन था इस बारे में और कुछ भी मत कहना और अपने दोस्तों को भी मत बताना अजसा प्यार कभी मरता नहीं शीवू हो तुम्हारे भाई नहीं तुम्हारे पिता समान है वो जैसा कहते हैं तुम वैसा ही करो और वह जो बोले मैं करूँगा लेकिन आश्वरय जब वह मुसे बात ही नहीं करते हैं तो मैं क्या करूँ ऐसा मत बोलो शिवू तुम्हें उनकी बात सुननी ही पड़ेगी मैंने ऐसा बरताव क्यों किया मेरे भाई के साथ प्यार करने के लिए या वो मुझसे डरी नहीं इसलिए उसने ये बात मेरे भाई को बोल दी तो वो क्या सोचेगा लेकिन उसने ऐसा बरताव क्यों किया ऐसा लग रहा था जैसे उसके अंदर कोई आत्मा आ गई है एक्दम से ये पागलों जैसा बरताव करने लगी अजीब बात है बाराओ साप तुम्हें बुला रहे हैं ये लो तुम्हारा फोन ये 24 गंटे आन रहना चाहिए जैसे ही फोन करूं उसके आदे गंटे के अंदर पहुंच जाना ओके सर जाता हूं पहां कौन है बूलो बड़ी बहन बूल रहे थी और कौन बूलेगा चोटा हुआ तो भी चलेगा मैं ही शाद़ी करऊंगी बूल रहे थी लेकिन तुमने उसी मना कर दिया ये बात तुम्हारे मुझे बिलकुल निकलनी क्या है हाँ उसका नाम है अईश्यार रिया हाँ हाँ ठीके ठीके-बाद ने कॉल करती हुँ क्या बात आै चिव के बारे में तुम अपनी बेहन से बड़ा हस्के मुझे लगता है क्यूं पर हुआ क्या कुछ होना भी नहीं चाहिए यहीं सोच रहा था लेकिन उस लड़की के बारे में सोचे बिना मैंने अपने शिफ को एक महीने का टाइम दे दिया टाइम देके शायद गलती करती मैं अरे वो आपका भाई है जी एक महीना क्या एक साल भी टाइम देंगे तो भी वो कभी गलती नहीं कर सकता उसे दिन बोल रहा था वो कि अपनी पसंद की लड़की से शादी कर दो मेरी पकार शादी कर लेता लेकिन मुझे लग रहा है जैसे कि आपने पहली बार उसकी पसंद का काम किया है सो आप कुछ भी फील मत करो सब अच्छा हो जाएगा फर्स टाइम लास्ट टाइम नहीं होना चाहिए इसी बात कर रहे है विनो दीदी एक मिनट रुको मुझे आपसे कुछ कहना है हर बार मैं भूल जाती हूं क्या बात है अच्छा बताईए मेरा बेटा सिद्धू है ना वो जो तुमारे घर पे लड़की है ना ऐश्वर्या उसको बहुत प्यार करता है ऐसा क्या मेरा बेटा भी उससे बहुत प्यार करता है तुमारे बेटे से नहीं मेरे बेटे से जोड़ी अच्छी लगती है उसकी दोनों सा के आते हैं तो कैसी दिखते हैं मालूम है ध्रवास राजा और राधिका ऐसे ही लगते हैं मेरा बेटा और लक्षमी हेलो सिस्टर एक मिनट आईसू ध्रुवा नहीं सुधीब दर्शन और दो जन है क्या तुमारे बच्चे लोग उन्हें पसंद करते हैं वह इंपोर्टेंट नहीं है इंपोर्टेंट ये है कि तुमारे बच्चे लोग को वह पसंद करते हैं की नहीं ये ज़्यादा जरूरी है वह तुम बेटो उसकी जोड़ी मेरे बेटे की साथ एच्छी लगती है और वो मेरे बेटे को पसंद भी करती है नो चार्श नहीं किसी एक को प्यार करती है या दूसरे किसी और को भी प्यार करती है किसको पता तुम लोग बच्चों की जल्दी से शादी करवा दो प्यार को उठा के फेक दो उसके बाद सब कुसे हो जाएगा यह इतना लंगडाते हुए क्यों आ रहा है बई क्या हुआ किसी को फ्री में अड्वाइस देके फ्री में लांत कुसे खा क्या आये हो समाज सिवा के लिए मिला हुआ गिफ्ट है रज्जा एक चाय दे दो भई दे दो बढ़िया चाय इसके चेहरे पे समाज सिवा की सूजन चड़ी है तुमारे जैसे लोग एकी जमीन को तीन तीन लोगों को बिष्टे हैं ज्यादा मत बोल चुपचा बैट अरे माँ ओ माँ आख और राजिश किसने मारा तुझे क्यों मारा बस इसी लिए उन्होंने मारा मेरी बोली बात नहीं सुनोगे तो तुमारे साथ ऐसा ही होगा ए जला जल्दी लाइटर देना यार नहीं है यार मेरे पास तेरे पास है क्या क्या यार हमेशा जगवी हम लोगों की सिगरेट जलाता था हम् हम् आम ए सब लोगों का मोड क्यों खराब है वाट हैपनद सब लोगों को छोड़ कर चला गया जब वो साथ में रहता था तो हमारी जोड़ी बिल्कुल अलग रहती थी उसके लिए तुम लोग इतने उदास हो रहे हो इस दुनिया में कोई भी अमर नहीं है यहां सब को एक दिन दुनिया छोड़ के जाना ही है उसके लिए अपना मूट क्यों खराब कर रहे हो चियर आप कि आईशू हाँ हाँ मैं शिव की भावी हूं हाँ मैंने फोटो में देखा था अंदर आएए इंस्पेक्टर की वाइफ अंदर क्यों गई गर को बहुत अच्छे से सजाया है तुमने थांक यू मेरी ममी ने सिखाया है मुझे ड्यूटी के लिए लेट हो रहा है तुम्हारा भाई कैसा है फोन तो करता रहता है न वो कब आने वाला है कुछ बताया है आपको क्या चाहिए बोले बोलती हूं लेकिन नहीं बोलना च जाती प्लीज डोंट वेस्ट माइ टाइम ओ सॉरी आईशू तुम्हारा सुबाही मूट खराब हुआ लगता है अपने भाई का नंबर मुझे दोगी मुझे उनसे थोड़ा बात करनी है क्या बात करनी है तुम्हारे बारे में शिव के बारे में जब आपके बात करने का व सपने पूरे नहीं होते है मैंने कलती हूं मैं किसी को मिस करने पेसे नहीं करती हूं अब तक मिस्खिया मेरे लिए बस उत्ना ही काफी है तांक यू है सुरी सर मैं वो पेशेंट को मेडिसिन दे रही ती आए जॉन बहुत ही अनलकी बच्चा है पैदा होने के एक साल बाद उसने अपनी मा को खो दिया ऐसे सी पढ़ने के समय उसे बाप का प्यार भी नहीं मिला इस उमर में जो सुख मिलना चाहिए वो भी नहीं मिल रहा उसे बुरे लड़कों की संगत में बुरी आदत हैं सीख चुका है मैंने जब उससे पूछा तो उसने कहा कि मैं प्यार में पड़ गया हूँ उसका पागल प्यार देखकर मुझे लगा कि आप उसकी लाइफ पार्टनर बनेंगी बट आपसे मिला तो यकिन हुआ कि उसे मा का भी प्यार मिलेगा आप अंजान पेशन्स की इतनी सेवा करती हैं तो अपनों की आप कितनी सेवा करेंगी आपको देखके मुझे बहुत खुशी हुई आप अपने बेटे से बहुत प्यार करते हैं आप जैसा बोल रहे हैं वो अच्छा भी नहीं है बुरा भी नहीं है वो मुझसे प्यार करता है ये सच है कि जूट है ये सब कुछ मुझे नहीं मालूम पर मैं उससे प्यार नहीं करती ये मैं भी बोल दूँगी आप भी बोल देना कि एक एक के प्यार ममता को देखके उनके घर की बहु बनने की इच्छा हो रही है वो देने वाले प्यार हम दर्दी से कि मन विचलित हो रहा है बेटा मुझे तुमसे इंट्रड्यूस होने की जुरत नहीं है मेरी भी तुमारे जैसी एक लड़की है और उसका भाई अपना फ्यूचर खराब करके प्यार के चक्कर में पड़ा हुआ है यह सब तुमारी वज़े से ही खराब हो रहा है मेरे बेटे के साथ प्यार का नाड़क खेलना बंद कर दो मैं जानता हूँ तुम उसको प्यार नहीं करती और कभी करोगी भी नहीं तुम जो चाल चल रही हो वो यह नहीं समझ पा रहा है मैं खुद भी इसी बारे में ही सोच रही थी जितना जल्दी हो सके उतनी जल्दी दूर हो जाऊंगी इस एरिया को ही छोड़ दूंगी मुझे बहुत खुशी हुई यह जानकर कि तुम उससे बहुत ही दूर जा रही हो मैं यह सोच के आया कि तुम मेरे घर की भव नहीं बनूगी लेकिन अब लगता है कि तुम एक सही लड़की हो मैंने जो तुमारे बारे में सोचा था वो सब गलत था तुम जहां रहो खुश रहो आयशू तुम कुछ गलत नहीं सोचोगी तुम से एक बात बोलू मानोगी क्या क्या है आंटी बोलो नहीं होगा ऐसा मत बोलना आयशू शादी होने के बाद तुम हमारे साती रहो ऐसा जरूरी नहीं जहां तुमारा मन हो तुम वहीं रहना ठीक है मेरा सरदर्ध हो रहा है मैं यह सोच रही हूँ कि क्या सही है क्या गलत है मेरी तु कुछ समझ में नहीं आ रहा ऐसा कोई एक दिन बताओ जो तुम्हें अपने मा की कमी फील हुई हो फील होने के लिए आप छोड़ेंगे तब तो ना आयशू तुम्हें कभी नहीं मिलेगी ऐसा कभी तुमने फील किया नो वे वो नहीं तो दूसरी और दूसरी नहीं तो तीसरी उसके लिए मैं अपना दिमाग खराब करने आयशु मुझे पसंद है बहुत पसंद बहुत ज्यादा पसंद है पापा आप चिंता मत कीजिये आयशु ज़ान से अबन कर जरू रहेगी है आयशु हाइ है हलो है हाय हाय हाइ गुढ नाइंग फ्रेंग कैसी हो है हेई अहां नया मोबाइल है यस कली तो लिया मैंने 90,000 का ओ रेली एक बर मुझे दिखाना दिखाता हूँ आज सुबह मिलना है करके आधी रात को मेसेज किया था पहले वो तो बताओ याद है कि भूल गई तुम सब लोगों के लिए एक गुद न्यूस है मेरे प्यार को एक्स्प्रेस करने का सोच रही हूँ अभी से अपने प्यार का इजहार करके तीन लोगों को हर्ट करने का मेरा मन नहीं है मेरे प्यार के इजहार के वाक्त सब जगह सब कुछ अच्छा होना चाहिए सूरज के किर्णों के प्रकाश में मेरे प्यार का इजहार हो लव करती है लव देखता हूँ वो कैसे प्यार करती है ये राजश के रहती हुए गाउं में कोई किसी को कैसे प्यार कर सकता है मैं अपनी प्रेमी के साथ अपनी जिन्दगी शुरू करना चाहती हूँ बाकी के सभी लोग आकर अपनी विश मांगो वो जगह डेवलापिंग फिल्ड हो सकता है या तो अलकोलोग फैक्टरी भी हो सकता है तुम्हारा जॉइन्वेंचर अपार्टमेंट भी हो सकता है या तो तुम्हारी पसंदीदे जगह भी हो सकती है कि अब सी यू गाइज बाबाई इस शीबू इतने परिशान क्यों लग रहे हो आईशू ने डिसाइड कर लिया भावी कि आखिरकार उसका लवर कौन है ऐसा है तो तुमसे प्यार नहीं करती क्या नालूम नहीं बोला है कल बताएगी माई गौड तुम्हें देखके मैं तो घबरा ही गई थी कल बोलेगी इसके लिए तुम्हारा मूट खराब हो गया अगर वो किसी और से प्यार करेगी तो तुम कैसे बरदास्त करोगे इसलिए तो डर लग रहा है भावे की कल क्या होगा भावे तक ड्यूटी पर नहीं गए क्या अरे रे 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 क्या है मा सुनो न मा सुबह से बिना कुछ खाय पिये पूजा कर रही हो आप एक दिन नहीं आप मा पूरे एक साल भी आप पूजा करती रहोगी ना तो भी मेरे नसीब में आईशु का नाम नहीं लिखा है वो मुझे नहीं मिलेगी मा ऐसा नहीं है बालू पूजा और प्रार्थना आने वाले अनर्थ को रोकती हैं मा आने वाले अनर्थ को रोक सकते हैं लेकिन किसी के नसीब को नहीं बदल सकते मा नहीं बिटा बालू देखना कल वो तुम्हारे पास आके मै मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ बालू यही बोलेगी वो तुमसे भगवान शे बहुत इनुसंट लड़का है अच्छा क्या है बुरा क्या है उसे कुछ नहीं बता वो जिस लड़की से प्यार करता है बस वो अच्छी हो आप उन दोनों को एक करो प्रिम स्वागेल स्वागेश प्रिम्मिड लिटेख केमर है बालॉ इस साह लिएलिएले यह नम्मर की डितेख दो प्लीस नोट दोनों को सैनु रूट इनौनल प्रफेल दूनी नॉरे बाल नाइन? डबल इत नाइन सर प्लीज होल नाइन सर शूर सर थैंक यू फोर काल इन लाइन सर यह नमर पांच दिनों से नौरी जबल है इंकमिंग आवगई रस्त्रिक्टिड है प्लीज नोट दीटेल सर डॉक्टर नितेश बाल्दा डॉक्टर नितेश बाल्दा हालो हाँ सर आपने जैसा बोला मैंने उन चार लड़कों को फॉलू किया ओके ठीक है मैं देख लूँगा तो उसका भाई मुंबई में था जरूर नितेश ही होगा तोनों मिलके कुछ तो प्लैन कर रहे हैं गुट इवनिंग सर आइम आप अप स्टेशन आइस सॉय मैसेज नेटवक प्रॉब्लम इस हेवी हो आइम लीविंग नाओ आइवल बी रीचिंग तुमार वाली मॉनिंग प्लीज टोन्ट मिस्टेक मी थैंक यू ये गलती करने वाला होता तो मैसेज देखते ही रिप्लाई नहीं करता सॉरी फो दे डिस्टुमेंस डॉक्टर इट्स ओके सर शेव जो है वो मेरा भाई है और वो आपके ऑफिस में काम करने वाली आईश्यू से प्यार करता है उसके लिए इतनी एमर्जेंसी क्यों? उस दिन मैंने उसे अपने एरिये में देखा जग्गू के बारे में इंक्वारी करते हुए उसका रियक्शन कुछ अजीब सा था यही जानने के लिए जब मैं उसके घर गया तो उसने बहुत अजीब रियाक्ट किया पुलिस डिपार्टमेंट है ही ऐसा आप लोगों को तो किसी पर भी शक हो जाता है ऐसा वेल विशर प्रदर, करजियन, फ्रेंट चितना मैं जानता हूँ आईशू ऐसा कभी कुछ नहीं कर सकती मैं बोलू या ना बोलू आप अपने भाई से शादी नहीं कराएंगे फिर मैं ऐसा क्यों बोलू आप नहीं बोलेंगे तो उसे लॉक अप में डाल कर हमारे स्टाइल में डील करना पड़ेगा बोलें डाक्टर, सोच लीजी आप आईशू एक बहुत अच्छी लड़की है हॉस्पिटल में पेशन्ट को जैसे वो देखती है ऐसे तो एक नर्स भी नहीं देखती मैं आईशू का भाई, उसका बेस्ट फ्रेंड भी हूँ मैं नियूरोलोजिस्ट वो और्थोपेडिक सर्जन पापा बिजनेसमेन मा हाउस वाइफ एश्वरया आईएस्ट कर रही थी सिटी लाइफ पसंद नहीं थी उसकी एक स्मॉल फैमिली बट अ ब्यूटिफुल फैमिली निदावापा गामारे मेरे प्रभु वर हमें दे वर हमें दे खुश रहे हम वर्दे हमें एक दुझे संग मिलके रहे देव जैस माता पिता इनके साय में ही पलूं मेरे प्रभु वर हमें दे मेरे प्रभु मेरे प्रभु मेरे प्रभु हो सपन सभी देख दूझे के संग मिलके रहे गब को भूला कर हसते रहे मन की सुनले सुनले प्रभु वर्दे हमें वर्दे हमें घर ये अपना प्यार का मंदिर वर्दे हमें वर्दे हमें बच्वन की आदे हमें देती हैं खोशी एक दूज़े हम नार उठेंगे कभी प्यार ये अपना है सबसे जुदा हर गम को हस के सहता रहा मेरा प्यार प्रभू और शिश दे सुख और शांते में ले मेरे प्रभू मेरे प्रभू वर्ख में दे वर्ख में दे लास्ट येर दीपावली के दिन आईशू तेज रफ्तार से कार ड्राइव कर रही थी और उसकी उस तेज रफ्तार से कार एक्सिडेंट हो गया और उसी कार एक्सिडेंट में उसके मावाप की मौत हो गई अरे विनोद आईशू कैसी है कैसी है तु तो जैसे कुछ जानता ही नहीं मावाप की तिथी के समय आके गया उसके बाद घर पर एक बार भी आकर नहीं देखा मेरी वज़ाए से एक्सिडेंट हुआ मेरी वज़ाए से मेरे मावाप मर गए उसी गम से वो अब तक बाहर नहीं आई और तुम पूछते हो कि वो कैसी है वसंद अगर तुम चाहो तो आईशू को मुस्कुराट दे सकते मैं भी रोज रोज आने के लिए सोचता ही रहता हूँ पर आना ही नहीं हो रहा है वर्क विजी एटलिस्ट फोन पे बात कर सकूँ दस बार फोन करता हूँ लेकिन वो फोन ही रिसीव नहीं करती है अरे फोन तो रिसीव करना चाहिए न और यहां मेरी कोई तकलीफ ही नहीं समझता है थोड़ा मेरे बार में तु सोचो यार प्लीज ओके इटलिस्ट शादी करके उसे घर पे तो लेकि जा सकते हो न तुमारी कसम घर पे सादी के लिए सब राह देख रहे हैं तुम नहीं तो अगर तुमारा भाई कारी चलाता अगर एक्सिडेंट होना होता है तो होई जाता है इतना ही नहीं अगर मौत आनी होती है तो घर में भी आ जाती है जो जो समय में होना होता है वो हुकर ही रहता है ऐसे ही तुम उनको याद करते रहे तो घर में रहते रहते मेंटल हो जाओगी मेरे से मेरी आँखों के सामने हुआ मैं कैसे भूल सकती हूँ मेरी घर पर आजाओ नहीं तो उसके घर पर चली जाओ एटलीस बाहर निकलोगी तो तुम्हें अच्छा लगेगा रिलेक्सेशन मिलेगा तुम बोलो इसे कुछ वसंद के साथ बाहर जाओगे तो थोड़ा रिलेक्स फील करोगी आईशो तुम बाहर जाना चाहती हो तो इसक अच्छा गरो और फिर तुम इस तरह से कम से कम तुम इस हैंग ओवर से तो बाहर आ जाओगे आईशो मैं च्राइब करती हूं थेकर आईशो भाई कि मामा ये क्या ओवा चोड़ो चोड़ो बचाओ चोड़ो बचाओ चोड़ो बचाओ चोड़ो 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 वो लड़के लोग कौन है पता चला वो लड़के कहां से आये गाड़ी नमबर क्या था उनके बारे में कोई भी डिटेल नहीं मिली पर उसका ध्यान तो सिर्फ गाड़ी में बैठे हुए लोगों पर ही था आपने उन लोगों को ढूणने की कोशिश नहीं की आईशू को बचाने की उपर ध्यान था कैसे भी करके वसंद के साथ उसकी शादी करवाने की कोशिश की उसका दिल तो भगवान का दिया हुआ गिफ्ट है और लड़की की इस्दद वही तो उसकी पवित्रता है आईशू, ले लो रोना बंद करो जाने वाले के पीछे हम नहीं जा सकते इतना तो समझो और कितनी दिन बगएर खाय पिये रहोगी तु तबियत खराब हो जाएगी कम से कम जूस तो पीलो नहीं चाहिए, प्लीज भाई मुझे कुछ भी नहीं चाहिए ठीक है, मत पियो देख वसंत, मैं कितनी बार बोल चुका हूँ लेकिन कुछ सुन ही नहीं रही तुम ही समझाओ आईशू शौरी बोल के जलने वाले आग में तेल डालने की मुझे इच्छा नहीं है ऐसा सब क्यों हो रहा है, मुझे कुछ भी पता नहीं चल रहा है तुम्हारे साथ ही क्यों हो रहा है मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है ये सब देख रहा हूँ तो इतना सब कुछ हो गया मुझे विश्वास ही नहीं हो रहा है बताओ मैं क्या कर सकता हूँ कोई बात नहीं छोड़ो एक भाई मेरे अंदर है और एक भाई मेरे साथ में है वसन तुम कैसे भी करके इसको अपने घर ले कर जाओ नहीं तो यह यहां पर भूगी मर जाएगी ओके नितेश तुम इसको तैयार करो मैं लेके जाता हूँ स्वेर मैं कुछ भी नहीं करूंगी आप जाके आएए टेक केर आशू मैं सुबात हूँ सब के लिए मैं ही कलंग हूँ पिछले जनम में मैंने क्या पाप किये थे मुझे पता नहीं परिशान हो गई हूँ मुझे मौद भी नहीं आती नहीं आएगी आईशू तुम्हें मौद नहीं आएगी क्योंकि तुम्हारी जान मेरे पास है मैं तुमको मनने नहीं दूंगा आईशू तुम्हारे माता पिता तुमसे दूर नहीं गए हैं तुम्हारे पास ही हैं तुम्हें भरोसा रखना चाहिए तुम्हें हिम्मत रखनी चाहिए तुम रो रही हो घुट घुट के रो रही हो तुम ऐसे रहोगी तु वो नहीं रोएंगे कि आईशू प्लीज समझो यार प्लीज खाना खालो चलो आ करो देट्स लाइका गुड़ गाल मुझे तुम अपने घर पे ले चलो आईशू वो नहीं हो सकता है घर वाले नहीं मानेंगे तुम्हारे घर में मानेंगे नहीं तुम मेरे करीब क्यूं आए हाईशू मैं तुम्हें बहुत प्यार करता हूँ तुम्हें लाइफ लॉंग में छोड़ूंगा नहीं बट मैं तुम्हें शादी नहीं कर सकता मतलब तुम्हारे कहने का मतलब मुझे शादी के बग्यार आखरी तक मुझे अपने साथ रखोगे क्या बी प्रेक्टिकल आईशू जिस लड़की को चार-पांच लड़कों ने रेप किया हो उसे कौन माबाब गले लगाएंगे यह चार पांच जन रेप किव लड़की के साथ तोने के लिए मानेंगे क्या मानेंगे क्या मानेंगे क्या मानेंगे क्या मानेंगे क्या आइशु आइशु क्या कर रही हो यह मानेंगे क्या टुम्हारे साथ साधी करके मैं कैसे रह सकता हूं सिक्षम हाइस क्या कर रही है तो मैं छणो और भी नहीं ६ मतलूंगी मैं तुम्ने अपने तोस्त को भी दोखा दिया है आईशो आयशो क्या कर रही हो यहजा और होगी मटवल spoken तो आपके कहने का मतलब है उसके अंदर कोई भूत आता है एक नियूरोलोजिस्ट होने के नाते बता रहा हूं उसके उपर भूत भी नहीं है और भगवान भी नहीं है ये एक भाई का भरोसा है उससे multiple personality disorder है वो ऐसे ही बाहर नहीं आता है जब कोई उसके बदन को छूता है तब वो बाहर आता है और वो तो आपने देखा ही है तो उसका रेब करने वाले को डून के मार देने का probability का चांस है क्या चांस है भी बोल सकते हैं और नहीं भी बोल सकते हैं पर आपने ऐसा क्यों पूछा? जस्ट क्लैरिफाई करना चाहता था उस दिन से उसके साथ रहने की बजाए उसे घर में अकेला लॉक कर दिया थोड़े दिन के बाद मैं तुम्हारे उपर बोच बन कर नहीं रहूंगी बोलकर किराय के घर में रहने चली गई अब एक बार आईचू से बात करके देखे अगर वो मेरे भाई को पसंद करती है तो मैं खुद ही उन दोनों की शादी करवाऊंगा थैंक यू वेरी मच सर आज ही उससे बात करता हूं और उसे मनाता हूं किधर लेके जा रहे हो कहीं नहीं बस यहीं चल रहे हैं हां तुम अलेडी प्यार कर रही हो लगता है चीच करता है उसने मेरी जिन्दकी बर्बाद की है श्रत धांजली दे रही हूं आप लोगों का अश्रवात चाहिए अश्रवा पाँ आप कर दो रहे हैं किया है तो यह तुम्हारी गलती है मेरी गलती नहीं है वाट यू मीन आइन नीड यू इन माई लाइफ मैं तुम्हें किसी के लिए छोडूंगा नहीं अच्छा सब तुम ने डिसाइट कर लिया क्या वो मुझे पसंद नहीं है लेकिन मुझे पसंद है ना चोड़ो चोड़ो तुम गलत करें जॉन जित से एक पासकते हो पर उसके मन को नहीं चोड़ो अगर तुम मन दोगी तो मैं ले लूँगा लेकिन शरीर नहीं दिया तो भी मैं लेही लूँगा चोड़ो जॉन मेरा बदन मत चुओ ठीक नहीं होगा ठीक है तो मैं आपका बदन नहीं चूँगा क्या मुझे एक सेल्फी मिलेग सॉरी ओके सुपर्ब एन सेक्सी टू सी यू बेबे मैंने अब तक तुम्हारी इस फोन से जितनी भी सैल्फी ली है वो सब न्यूड है क्या तुम देखना चाहोगी बेबे क्याहोगी बच्वा मेरे निटें के रहर करते है, जाय कि आपधो अल्टीन को ना जाए खे कि पड़ी मुझे है जाया हो, जाया है यह ब्राइंड ठीक है लेकिन प्रॉड़क्ट बिल्कुल अच्छा नहीं है बट वाइ मैं यूज करने वाली सोप शांपू पाउडर पर्फियूम कोस्ट्यूम्स नौट ओनी डाद दिन हाव कुद यूज इंडियन मेड आम रेली प्रावड आईशू इसके बाद मैं भी फ तुम्हें हमेश्य सुनना चाहिए सब कुछ अब आपके हाथ में कल वो तुम्हारे पास आके मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ बालू यही बोलेगी वो तुमसे यहीं वो आईशू तुम ऐसे क्यों कर रही हो आशू क्या हुए तुम्हें आशू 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 आहू बालू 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 क्या हुए तुम्हें बालू यह बाला जी होलो ब्रिक्स ट्रैक्ट्री में एक मर्डर हुआ है तुम अपने साथ दो और हवल्दारों को लेके इमिजेटली स्पॉट पर आ जाओ ठीक है सर और हां एम्मूलन्स को भी इंफॉर्म करना किसका बेटा यह यह अजंक्य को फोन कर रहा हूं तो इसका फोन नौट के न स्टारी किया हुआ है किसे फोन के नहीं उठा रही है कंटी तो जा रही है पर फोन के नहीं उठा रही है तुम शिव से प्यार करती हो यह सोच रहा था मैं बट तुम मुझसे प्यार करती हो इसलिए मेरी जिन्दिगी को मतलब मिला आई लव यू आईशू आई लव यू सो मच आईशू आई लव यू सो मच रहा तुम मेरी जिए लव रहा रहा था रहा रहा प्राइश रहा रहाँ प्राइश दो रहा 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 हट यहां से अरे बाद को देखो हटो यहां से हलो सर हमारे एरिये में सीरियल क्लिंग का केस है ऐसा क्या जी मैं देखता हूं सर ओके ओके सर जॉन राट से यह लगा घर नहीं आया पता नहीं कहां चला गया जॉन बालू बालू क्या हो गया तुझे पक्वार जॉन गहां गया यह अरे अरे दूर अटो दूर अटो अ सित्दू अ मेरा बच्चा ये लोग ने अपने साथ ले जाकर मेरे बच्चे की जान ले ली चल जूटी तेरे कर्म की वज़े से तेरा बेटा मर चुका आज मैं कितनी बार कह रहा था कि ये जादू टोना कुछ भी नहीं है लेकिन मेरी सुनी ही नहीं बिल्कुल नहीं सुनी तुमने बहुत खराब हो रहते तु ये सब तुमने बिनबताय किया है तुमने ही मेरे बेटे को खराब किया था रुनाश कर रही है तु क्या क्या कर दिया है तुने अपने पैदा की हुए बेटे को भी खराब कर दिया मार दिया तुने हत्यारेने तु सब खत्म हो गया ना मर किया आईशो आईशो क्या आपने मेरे शीबू को देखा नहीं मैंने नहीं नहीं देखा यह बगवाद हुआ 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 dilemma जिजस ये क्या हो गया जी बोलिये सर वो मिली क्या नहीं सर पर उसके घर से एक बॉड़ी मिली है सर अब जो बचा हुआ है वो सिर्फ मेरा भाई है अगर उसने मेरे भाई के साथ कुछ किया ना तो मैं उसे जिन्दा नहीं छोड़ूँगा उसे छोड़ना मत डोंट ब्रेक दा लॉव तुम्हारे ही लड़कों की गलती है अगर अब भी तुम उसका एंकाउंटर करोगे तो तुम अपनी लाइफ की सबसे बड़ी गलती सबको मार देगी तो क्या उसकी खोई हुई इज़त वापस आजाएगी सर उसको आरेस करके पेश करो इट्स माइ और अजीब बात है ना देखो ना तुम्हारे हुआ और बड़ी बहनद्स चोटी और लेकिन में तुम्हारी मा यासी थी हूँ तुम्हारा हसना रोना अक्छेस समझ जाती हूं भावी भाइया से बाथ करने को मन करता है है जी करता है क्यों सारी भातेशेर करूं लेकिन वो नहीं करते पता नहीं वो मुझे से ऐसा वेवार क्यों करते हैं बताए भावी मैं क्या करूं वाइड़ेस टीट में लाइक क्रिमिनल कभी गवार तो मुझे लगता है कि जैसे मैं उनका सगा भाई ही नहीं हूँ प्लीज हेल्प मी उन्हें खुश करने के लिए मुझे संवी नियाता मैं क्या करूँ सुनिए अब तो कुछ बोलिए अब तो आपने अच्छे से सुना ना कि उन्हे ना भाला भाला ना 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 हम् सान के घेर, कि मीजुदी से एंब पना मैं को से सकत्नी अच्छे यसे से सकत्ância हे व्यआरा, और च पुोलिए, अजो के अच्छे पेटा सकत्ujuज कि वोले, कि अर दो के वोगे खे बिंदान UP, अरे अरे क्यों मार रही है कि अ हुँ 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 अ प्यार कि और है उन्होरी कर दो सिरोस्यका इटक भीट से ह सिर… ऑए में ऄटु़ पारा इटक गे मैं साहिं आए कमेहें एbak देखिए सर कैसे लडाई कर रही है वो सी लोह घए हु घए रही है जिरो रही है रहा रही है यह विनोद कहा गया कहा गया विनोद कहा गया मुझे बूला मेरी रक्षा करेगा रक्षा करेगा मेरी शिवो को मार दिया शिवो ने मेरा रेप नहीं किया था भाई मेरी जान से जादा उससे प्यार किया है उसे भी मार डाला अब का चला गया शिवो शिवू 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 बहिंए यह क्या हो गया चलो हॉस्पिमडलगे चलो प्रॉमिस कीजिए कि आप उसे कुछ नहीं करेंगे वह मुझसे प्यार करती है बादा कीजिए शेबू बादा कीजिए कि उसका खयाल रखेंगे शेबू शेबू प्रॉमिस करता है ना टैंक यू शेबू शेबू तो लाइफ में जितना भी समझ गया उतना ही बहुत है अपरादी की जाच की रिपोर्ट से पता चलता है कि उसे डूल परसनालिटी डिसॉर्डर की विचेत्र मनोरोगी बिमारी है अपरादी को पता चले वगयर उसके शरीर से उसके भाई के द्वारा किये हुए मडर की सजा अपरादी को देना ठीक नहीं है उसके भाई को उसके शरीर में बार बार आने जाने और मडर करने के लिए सजा तो नहीं दे सकते पर उसके भाई के उसके शरीर से अच्छी तरह से निकलने तक पुलिस कस्टेडी में रखकर उसका इलाज करवाया जाए और ठीक होने पर उसे छोड़ा जा सकता है ऐसा कोट आदेश देती है झाल झाल